कि हम यहां पर सबसे पहले मोमज की फीलिंग बनाएंगे जिसके लिए एक पैनल गर्म होने के लिए चलिए चेक करते हमारा ऑईल गर्म हो गया है अब हम इस गर्म ऑईल में चार से पांच कटे हुए लैसुन डाल देंगे लैसुन को हम कच्छा पंदूर होने तक इसको साथे कर लेंगे अब हमने यहां पर कुछ कटी हुई सब्जी अली हुई है जिसमें से हम सबसे पहले एक जीच़मे भाल वुल कट हुए प्यास ढाल देंगे भी प्यास का कच्छा पंदूर होने तक हमक इसको आयल में साथे करेंगे इंगे अब हमें säga कटओरी हरी मतर डाल देंगे अरी मटा लगपग हमारी पक गई अब हम इसमें एक कटोरी कटी हुई सिम्लमिश डाल देंगे सिम्लमिश को हम गलने तक थोड़ा पकाएंगे सिम्लमिश लगपग हमारी पक गई है अब हम इसमें तेड़ कटोरी के तक रिवन 그래도 गाजर डाल देंगे गाजर को भी हम गल्ले तक पकाएंगी गाजर भी लगवर्ण कुछ का अमारी पक चुकी है अब हम इसमें कटी ही पत्ता गो भी डालेंगे फ्रेंट्स हम पत्ता गोभी को ज़ाधा नहीं पकाएंगे बस हलका से साते करेंगे ताकि इसका बस कच्चापन चला जाए, सारी सब्जीयों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अब हम इसमें स्वाद के अनुसा नमक डाल देंगे, और एक चथाई चम्मच को डेई काली मिश डाल देंगे, काली मिश नमक को सब्जीयों में अच्छे से मिक्स कर लेंगे, कि अब हम इसमें दो चम्मच क्लिए बिलिए में मिक्स खर लेंगे अब हमारी फीलिंग लगबग बन कर तयार है कि अब मिस को थंडा हूने के लिए रख देंगे अब हम हम यह आ पर मुमुच का डो बनाने के लिए हमने आपा 300 ग्राम मैता लिया हुआ है अब हम इसमें साथ कनुसा नामक डाल देंगे दो चमच डाल देंगे और डालने का सबसे बड़ा रीजन यह है फ्रेंस की से मोच कड़ों बहुत ही अच्छे बनका ट्यार होता है और मोच की पट्टिया बेलते समया फट्टी भी नहीं हम इसको दस्मिनेट के लिए रेश्ट करने के लिए रख देंगे 10 मिनट हो चुके है हमारा अच्छी से फूल गया है हमने आपर थोड़ा सा उखा आठा लिया हुआ है जिसकी साहता से मोच की पट्टिया बनाएंगे अब हम मोच की पट्टिया बेलेंगे इसके लिए हम आ इसको спасибоhinossi पुरूरा इस तो यह पायँ पुड़ा यूहार नеспरीन कर विवाँ ना पुझाश्टा वेल्य रिवाँ दल पुरूरा यूह ज़िके कुछ इस तर्ड़ में नाका टियार कर लेंगे और इसी तरह हम अपने सारी पट्टियां बेल का ट्यार कर लेंगे प्रण जब हम घर में चपाती बनाते हैं तो उसको हम थोड़ा मोटा बिलते हैं तो जब हम मोज की पट्टियां बनाएंगे तो चपाती से थोड़ा हम पतला बेलेंगे और हमने यहाँ पर कुछ पट्टियां बेल का ट्यार कर लिए और फिलिंग भी लगवा ठंडी हो चली अब हम मोज बनाते हैं और हम यहाँ पर पहला डिजाइन बनाएंगे जिसके लिए हम यहाँ पर बीच में मोज की फिलिंग बनाएंगे और यह जैसे हम साड़ी की फ्लेट बनाते हैं चुननट डालते हैं ठीक उसी तरह हम यह साइट साइट से चुननट डालते जाएंगे देखिए कुछ इस तरीके से सारे चुननटों को एक साथ पकड़ते हुए हम इसको बीच ओ बीच बिल्कुल बंद कर देंगे प्लेट में निकान ये चलियाब हम अपनी सेकेंड डिजाइन बनाते हैं इसके लिए हम यह पर अपनी प्लेश को बीच में रखिए और साइड साइट से जैसे साड़ी का फ्लेट होता है वैसे हम प्लेट बनाएंगे लेकिन इसको हाफ भी बनाएंगे और हाफ में हम कुछ ऐसे बनाएंगे देखिए कोजिश तरी आयो आपको समझा गया हूँ अब हम थार्ड डिजाइन बनाते हैं और जिसके लिए याँ पर बिच से फिलिग बरेंगे जिए देखिए से लेती हों और नोग जैते हो दोनर साइट से लिए पीच में चिपका देंगे और इसी थी किसी तरह इसको भी हैं बीच में चिपका देंगे बन के ना कितनो संदर यह पॉकर डिजाइन हमारा थायर है आँप हम चल्य चाहती लें बनाते हैं इसमें भी फिर वर मैथेट बीच में शेट कर बायेंगे और इसी तरह बताएंगे लेकिन साडी की प्लेट एक दूसरे की उपार इसी तरह हम चिपकाते जाएंगे अलग अलग नहीं लेंगे देखिए कुछ इस तरह किसे यह पोटली काम सेब देंगे बीच में इसको होली रखेंगे यह हमारा पोटली त्यार है देखिए लग रहा है ना बहुत ही सुन्दर और चलि इस तरह से साइट से हम चुन्द लेंगे और एक दूसरे से हम ऊपर की और ही चिपका देंगे यह इस तरह से आयोब आपको समझ आ गया होगा और इसी तरह हम साइट सी डिजाइन की प्लेट डालेंगे और इसको उपर से चिपका देंगे आयोब आपको ठीक से समझ आ गया तो चेट्बाई और एक एक गर मॉमुज को स्टीम यह एक कर देंगे। कुछ इस तरीके से अब हम इसको 10 मिनिट के लिए धग देंगे कि 10 मिनट बाद हम चेक करेंगे हमारे मुमोज अच्छे से बनकर तयार हुए है और फ्रंट हम यहां पर दो तरीकी मुमोज बना रहा है जिसे आदे मुमोज को प्लेट में निकाल लेंगे और हलके गर्म और में आपको में दो तरीके से बनाए नहीं मैम मैं इस अपसंद आया हो और जल्दी से बनाइए थैंक्स वर वाचिंग